Welcome to my YouTube channel recipes with Ghazal. आज हम दिल्ली का मशहूर अंडा ब्रेड बनाने वाले हैं। उसके लिए हमने लिए हैं चार अंडे, एक बड़ा प्याज और पाँच छः हरी मिर्च और ये ब्रेड का पैकेट। तो चलिए अंडा ब्रेड बनाना शुरू करते हैं। ये प्याज और हरी मिर्च, इसे हमें मोटा मोटा काट लेना है क्योंकि इसे हम चॉप करने वाले हैं। ये देखिए मैंने काट लिया है और हरी मिर्च को मैंने ऐसे ही रख दिया है। ये देखिए हरी मिर्च और प्याज अच्छे से चॉप्ड हो गई है और इसे मैंने प्लेट में निकाल लिया है। तो अब हम लेते हैं एक बाउल और इसमें डालते हैं हम अंडा। मैं मैं दो अंडों का यूज़ कर रही हूँ। और ये देखिए हमने दोनों अंडों को निकाल लिया है और इसमें डालेंगे हम ये चॉप्ड की हुई प्याज और हरी मिर्च। इसी से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे half teaspoon red chilli powder और हाफ टी स्पून चाट मसाला पाउडर। ये देखिए, और ये चाट मसाला ये इसके टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो चलिए अब हम इसमें डालते हैं नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट और उसके बाद इसे फिर से बहुत अच्छे से हम फेंटेंगे। ये देखिए, और बहुत अच्छे से फेंटने के बाद अब हम इसका ऑमलेट बनाने वाले हैं। तवा गैस पर रखा है और इसमें डालेंगे वन टीस्पून देसी घी और बस घी को अच्छे से गर्म होने देते हैं। और जैसे ही घी अच्छे से गर्म हो जाए हम इसे चारों तरफ को फैला देंगे और बीच में हम ये अंडा डाल देंगे। ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया है और इसे अच्छे से पकने देंगे। ये दिल्ली का मशहूर अंडा ब्रेड अगर ब्रेकफास्ट में मिल जाए तो पूरा दिन हेल्दी हो जाए। जी हाँ, ये बहुत टेस्टी लगता है और अंडा खाना सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए अब आज हम ये अंडा ब्रेड बना रहे हैं। इसे आप हल्के से देखिए और जब ये पलटने लायक हो जाए तब हम इसे बहुत आहिस्ता से और इस तरह से हम इसे पलट देंगे। ये देखिए हमने इसे पलट दिया है। बस अब आपको कुछ नहीं करना है कि अंडा दूसरी साइड से भी अच्छे से पक जाएगा। और जब आपको लगे कि उधर से भी पक गया है, कि आधे मिनट का टाइम लेता है, तब आप इसे फिर से पलट दें।
और ये देखिए, अब ये दूसरी साइड से भी अच्छे से पक गया है और अब हम इसे पलट देंगे। बस अब ये ऑमलेट दोनों तरफ से पक गया है। अब हमें क्या करना है कि हमें ब्रेड लेना है और इसे अंडे के ऊपर रखना है और इसे फिर से पलट देना है। अब दूसरा ब्रेड लेना है, वो हमें दूसरी साइड रखना है और हमें इसे फिर से पलट देना है। तो बस हमें ये दोनों ही ब्रेड को अच्छे से सेक लेना है और इसमें बहुत ज़्यादा घी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो आपने स्टार्टिंग में घी यूज़ किया था, बस ये ब्रेड भी उसी से अच्छे से सिक जाएंगे और आपका दिल्ली का ये मशहूर अंडा ब्रेड बनकर तैयार हो जाएगा। और ये देखिए, हमारे दोनों ही ब्रेड अच्छे से सिक गए हैं, वो भी दोनों साइड से। तो बस अब हम इसे प्लेट आउट करते हैं। और ये देखिए, हमारा दिल्ली का मशहूर अंडा ब्रेड बनकर तैयार है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching this video. Recipes with Ghazal.